नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, फैमिली फ्रेंड्स के साथ खुश होंगे। और आज अक्षय तीज के दिन मैं इस वीडियो को शूट कर रही थी और यहाँ देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ अपने गार्डन की हरी मिर्च जो कि बहुत अच्छी फल रही है, फूल रही है। अगर हार्वेस्टिंग का वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट कर देना, गार्डन में बहुत कुछ करती हूँ। यहाँ देखिए मेरे पास एक ग्रो बैग है और बिल्कुल खाली है, ये आप देख सकते हो। जो प्रोसेस मैं करने वाली हूँ वो आप इस तरह के कट्टे में भी कर सकते हो। देखिए हमारे पास बहुत तरह के फल आते हैं गर्मियों में, कुछ फल बड़े साइज़ के लाने पड़ते हैं और वो रखे रखे ही काफ़ी ख़राब हो जाते हैं और मैं उन्हीं का रीयूज़ करती हूँ अपने गार्डन में। तो देखिए ग्रो बैग में नीचे तली में मैंने थोड़ी सी मिट्टी डाली और उसके बाद ये छिलके डाले हैं जिनका मैंने लिक्विड फर्टिलाइज़र अपने गार्डन में यूज़ किया था। लिक्विड फर्टिलाइज़र सीखना हो तो कमेंट कर देना, मैं ज़रूर बता दूँगी। इस लिक्विड फर्टिलाइज़र से ना ये आपके गर्मी से बचाएगा सारे प्लांट को, उनको ठंडक देगा और ये ठंडी खाद में आएगा ये लिक्विड फर्टिलाइज़र। अगर आपको सीखना हो तो कमेंट कर देना। तो यहाँ पर देखिए मैंने पहले वो डाल दिया वेस्ट और उसके बाद मैंने यहाँ पर डाले हैं अपने गार्डन की सूखी पत्तियाँ, या आप अपना किचन वेस्ट डाल सकते हो। और उसके बाद आई तरबूज की बारी। ये देखिए बड़ा सारा तरबूज हर उठा लाए थे, कितना होगा ये सात आठ के जी का होगा और उसमें से हमसे आधा ही खाया गया था। और ये बस रात भर रखा रहा और अगले दिन आप देख सकते हो उसके बारह बज गए थे, मतलब ये पूरी तरह से पानी पानी हो गया था बेचारा शर्म के मारे। तो मैं क्या करती इसका, क्योंकि आप सबको पता ही है कि ये ख़राब हो गया, तो मैं क्या करूँ, या तो मैं इसे अपने कंपोस्ट बिन में डाल दूँ या लिक्विड फर्टिलाइज़र बना लूँ या फिर कुछ और एक्सपेरिमेंट करूँ। लिक्विड फर्टिलाइज़र मैंने आज ही यूज़ किया है तो मैं दोबारा से इसका लिक्विड फर्टिलाइज़र नहीं यूज़ कर सकती क्योंकि मैं पंद्रह दिन बाद यूज़ करूँगी उसको। तो अब क्या करना था, तो मैंने इसका अंदर का जो भी माल मसाला गूदा था वो सब कुछ इस तरह से अपने ग्रो बैग में डाला। अब मोटा पीस जो बच गया था उसको काट काट के छोटा करा, वो भी डाल दिया। अब इसके ऊपर आप एक मिट्टी की लेयर बना सकते हो या सूखे पत्ते पड़े हों तो वो डाल सकते हो, या कोई कार्डबोर्ड पड़ा हो वो डाल सकते हो, बच्चों की पुरानी कॉपियाँ पड़ी हो वो डाल सकते हो, या अंडे की ट्रे जो आती है ना गत्ते वाली या कागज़ वाली जो ट्रे सी होती है उसको भी फाड़ फाड़ कर इसमें डाल सकते हो, क्योंकि इसमें बहुत सारा पानी है और इसके ऊपर से हमें और पानी वाली चीज़ें नहीं डालनी, कुछ ऐसी चीज़ें डालनी है जो पानी सोख सके, जैसे कि मिट्टी हो गया, गत्ता हो गया कागज़ का। ये सब कुछ डालने के बाद मिट्टी की एक और लेयर बनाई और ऊपर से फिर मैंने पत्ते डाल दिए। देखो कितना हल्का है ये, आपके टेरेस पर वजन भी नहीं आने वाला है। चले अब अपने बालों की केयर कर लेते हैं। आज के वीडियो में मैं आपके बालों को लंबा करने का, काला करने का, घना बनाने का, चमकीले बनाने का तरीका बताने वाली हूँ। यहाँ पर देख सकते हो अपने गार्डन में से ही मैं लेके आई थी एलोवेरा की लीव्स। अगर आपके पास प्लांट नहीं है तो ले लो। केयर टिप्स, रिपोर्टिंग सब कुछ अगर कहोगे आप तो मैं आपको बता दूंगी, या फिर मेरे चैनल पर जो मेरा gardening चैनल है कविता जी का ओपन, वहाँ जाकर आप देख सकते हो किस तरह से इस प्लांट को लिया जाता है, लगाया जाता है और कैसे इसकी केयर टिप्स होती है। तो देखिए इस तरह से, जिस तरह से मैं दिखा रही हूँ बिल्कुल उसी तरह से आपको इसके अंदर का जेल निकाल लेना है। इसके साइड में जो कांटे होते हैं पहले आपको उन कांटों को निकाल देना और उसके बाद बीच में कट लगा लगा कर इस तरह से ये सारा जो जेल है इसके अंदर का ये निकाल लेना, आसानी से निकल जाता है। ये जो मैं आज बना रही हूँ ये आप हेयर पैक की तरह यूज़ करोगे, ओवरनाइट भी रख सकते हो या फिर दो घंटे के बाद अपने हेयर को वॉश कर सकते हो। ये कोई भी लगा सकता है, जैसे कि हम मेरे घर में चार जने हैं तो हम चारों ने लगाया था। तो इस वाले जो जेल है एलोवेरा लीव्स के अंदर का जो निकला है वो मैंने इसमें डाल दिया, क्योंकि बहुत सारा गुद्दा गुद्दा है तो मैं इसको पीस लूँगी। पीसने से पहले ही मैं इसमें डालूँगी विटामिन ई का एक कैप्सूल। अगर इसी टाइम डाल दोगे तो अच्छी तरीके से मिक्स हो जाता है। लवेंडर एसेंशियल ऑयल ये आपके हेयर फॉल को बंद करेगा, बालों को ग्रो करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, बालों को लंबा करने में हेल्प करेगा। सात आठ ड्रॉप डाल दी है। अगर आप फर्स्ट बार यूज़ करें तो दो से तीन ड्रॉप डालना। अच्छी तरीके से मैंने इसको पीस लिया है। पीसने के बाद मैं इसको देख रही हूँ कि अच्छी तरीके से पिस गया है या नहीं पिसा है। हो गया है ठीक ठाक, तो मैं इसको अब छान लेती हूँ। छानने के लिए घर की जो छलनी होती है चाय वाली, उसी का यूज़ करो। और छानने के बाद आप देखो यहाँ पर ये लिक्विड ना ऐसे लगेगा कि बहुत गुद्दा है इसमें, ये पिसा नहीं है लेकिन ये पिस गया था। देखो मैं इसको घुमा घुमा कर आपको दिखाऊंगी और चम्मच से दबा दबा कर निकाल लेना सारा। देखो आधी कटोरी से भी ज़्यादा निकला है। अगर आप कभी भी ऊपर से ऑयल डालते हो ना, कोई भी इसेंशियल ऑयल हो या फिर कोकोनट ऑयल हो, कुछ भी डालोगे तो अच्छी तरीके से मिक्स नहीं होता है। इस तरह से अगर पीसते टाइम ही डाल दोगे तो वो अच्छी तरीके से मिक्स हो जाता है। तो अब मैं इसको अपनी स्प्रे बोतल में भर लूँगी। अब देखिए ये सारा जेल जो है इस तरह से लिक्विड बन बन चुका है। अब मैं इसको अपनी स्प्रे बोतल में भर लूँगी। स्प्रे बोतल में भरने के बाद आप इसको अपने हेयर पर अप्लाई करोगे। रूट में ज़्यादा करना, रूट अगर मजबूत हो जाएगी तो आपका हेयर फॉल तुरंत बंद हो जाएगा और आपके बालों में चमक बढ़ जाएगी। आप इसको एक हफ्ते में कम से कम दो बार यूज़ करो। सबसे पहले नंबर आया था बेटी का, उसके बाद हस्बैंड ने भी लगाया था और एंड में जाके मेरा नंबर आया था। तो सबसे पहले बेटी के हेयर पर मैंने इसको अप्लाई किया था। उसके बाद आप देख सकते हो अच्छी तरीके से बालों को गीला कर देना, ऐसा नहीं कि बस थोड़ा सा स्प्रे कर दिया और छोड़ दिया। अच्छी तरीके से स्प्रे कर देना। अगर आपके पास स्प्रे बोतल नहीं है तो आप कॉटन की हेल्प से भी लगा सकते हो, अगर वो भी नहीं है तो आप अपने फिंगर की हेल्प से भी लगा सकते हो। एंड में नंबर आया मेरा, तो यहाँ देखें इस तरह से स्प्रे कर लेना है पूरी रूट में। पहले हमेशा अच्छी तरीके से अपने रूट में ही स्प्रे किया करो और उसके बाद अपना लेंथ में, जो अगर बच जाए तो लेंथ में यूज़ किया करो। आप इस वाले लिक्विड को स्टोर कर सकते हो कम से कम तीन हफ्ते तक, दो से तीन हफ्ते तक स्टोर कर सकते हो, लेकिन फ्रिज में एक हफ्ते में दो बार यूज़ करोगे तो मुझसे भी अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। किसी पे भी लगाओ, बस वो थोड़ा सा बारह तेरह उम्र साल से उम्र का ऊपर का हो, नीचे वाले को मत लगाना, क्योंकि मैं कभी इस तरह से यूज़ करके नहीं देखा। अगर कोई, वैसे तो कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, लेकिन फिर भी आप बारह तेरह साल से जो उम्र के बड़े हो उनको ही लगाना। अच्छी तरीके से सभी जगह लगा लेना, बाल अच्छी तरीके से गीले हो जाने चाहिए। ओवरनाइट रखोगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। मैंने इसको एक से डेढ़ घंटे के बाद वॉश कर दिया था, बेटी ने दो घंटे के बाद वॉश किया था। तो आपको भी इसी तरह से वॉश करना है। जैसे कि आपको पता है एलोवेरा लीव्स है और इसमें हमने इसेंशियल ऑयल डाला है, तो आपको इसको नॉर्मल पानी से वॉश नहीं करना है, आपको शैम्पू ही करना है। लगाने के बाद अच्छी तरीके से आप हल्के हल्के हाथों से मसाज कर लेना और चाहो तो उसके बाद आप कॉम्ब भी कर सकते हो। थोड़ी देर के लिए बालों को इसी तरह से खुले रहने देना, क्योंकि इसका एब्जॉर्ब हो जाएगा ये बहुत जल्दी आपके बालों पे। जुड़ा बांध के मत रखना। ब्लॉग में क्या अच्छा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। ब्लॉग ज़रा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि आपके पास नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंच जाए और आप सबसे पहले हमारा ब्लॉग देख सको। तो ये देखिए आफ्टर की क्लिप मैं दिखा रही हूँ, जब बेटी के हेयर वॉश हो चुके थे और लगभग तीन चार घंटे के बाद जब उसके बाल अच्छी तरीके से सूख गए थे तब की क्लिप है। जब भी आप कभी हेयर वॉश करते हो तो कभी भी गीले बालों में कॉम्ब मत किया करो, उसको नेचुरल तरीके से सूखने दिया करो, उसके बाद अपना कॉम्ब किया करो। तो देखो बिल्कुल नेचुरल तरीके से सूखने के बाद ये हेयर मैं दिखा रही हूँ। अगर आप इसको लगातार यूज़ करोगे तो आपके हेयर बिल्कुल ऐसा लगेगा कि जैसे आप मार्केट से या फिर पार्लर से कुछ महंगी सी चीज़ लाकर आपने अपने हेयर पर अप्लाई किया और उसके बाद आपके बालों की चमक जो है वो बिल्कुल बढ़ गई है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट व्लॉग में। Thanks for watching.